नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। सबसे पहले अगर हम हथेली को देखते हैं तो यहाँ पे ये आपकी हृदय की लकीर दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये इस प्रकार से आपकी मस्तिष्क की रेखा है और इस प्रकार से आपकी जीवन की रेखा पूरी हथेली को पार कर रही है। उसी मस्तिष्क रेखा से निकल करके अगर हम ध्यान से यहाँ पे देखते हैं तो इससे निकल करके एक करियर और धन की रेखा शनि पर्वत की ओर जाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। और अगर हथेली में बारीकी से देखें तो एक अर्ध विकसित एम का आकार बनता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। निश्चित तौर पे आपके जो पंच तत्व हैं, पंचभूत हैं, फाइव एलिमेंट जिन्हें कहते हैं, शरीर के जो सातों चक्र हैं, आपकी जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं वो भगवान शंकर हैं, देवादिदेव महादेव हैं, और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ पार्वती हैं। जितना ज़्यादा शरणागति जाएंगे जीवन में उतनी तरक्की भी पाएंगे, दिव्यता भी पाएंगे, भव्यता को भी प्राप्त करेंगे, ये निश्चित है। अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा, जरा सुंदर से देखिएगा, देखिएगा आपका जो केतु का क्षेत्र है वर्तमान में थोड़ा सा दोषयुक्त है, इसमें दोष दिखाई दे रहा है, रेखाओं का बहुत ज्यादा जाल है। ये बता रहा है कि कम से कम डेढ़ वर्षों से डेढ़ दो वर्षों तक कोई ना कोई चिंता बनी रहेगी, संघर्ष भी रहेगा और कहीं ना कहीं जो है क्या रहेगा, बहुत बड़ी सफलता भी इसमें अड़चने आगे आएंगी। लेकिन कुछ उपाय दे रहा हूं, उनको जरूर करें, निश्चित ही सफलता मिलेगी। दूसरी बात देखेंगे, यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दो लकीरें हैं। ये लकीरें बता रही है कि आप आने वाले समय में स्वयं के मेहनत, स्वयं के परिश्रम के बदौलत श्रेष्ठ सफलता को हासिल करेंगे। और जो ये संघर्ष का दौर चल रहा है, इस संघर्ष से आप बहुत कुछ सीख रहे हैं और इसी से आगे बढ़कर आप हर सुख का भोग भी करेंगे, हर सुख को प्राप्त भी करेंगे। ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। दूसरी बात, आपकी मस्तिष्क की लकीर से स्पष्ट तरीके से आपकी करियर और धन की रेखा जा रही है। ये बता रही है कि जीवन काल के पचासवें वर्ष पार होते ही जो इक्यावनवां वर्ष आपका आएगा, उस वर्ष से निश्चित तौर पे आप अपनी योग्यता तथा अपनी लगन से सफलता के उच्च शिखर को छूने बैठ जाएँगे और आपकी उन्नति दिन दूनी रात चौगुनी गति से बढ़ जाएगी और स्टेबिलिटी आपके जीवन में आने बैठ जाएगी, अस्थायित्व आपके जीवन में आने बैठ जाएगा। स्पष्ट तरीके से बताता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक दो चीजें देखिएगा। वर्तमान में जो सूर्य की स्थिति है वो बहुत अच्छी नहीं है और जो बृहस्पति की स्थिति है वो भी ठीक नहीं है। चंद्रमा की स्थिति भी अच्छी नहीं दिखाई दे रही है। आपको इनमें मेहनत करने की जरूरत है। यहाँ पे देखेंगे तो आपकी ये रिंग फिंगर है, इसके नीचे का जो ये भाग है इसमें ये सूर्य का पर्वत है और ध्यान से देखेंगे एक रास्ता इधर से एक लकीर आती हुई दिखाई दे रही है उच्च मंगल से। ये लकीर बता रही है कि घर से दूर तरक्की ज्यादा है, घर के नजदीक बहुत ज्यादा तरक्की नहीं है और विदेशों से भी अच्छा खासा धन आने की संभावना यहाँ पे दिख रही है। अच्छी बात है, लेकिन सूर्य का जो पर्वत यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो यहाँ पे गड्ढा युक्त है, मानी ऊर्जा प्रॉपर तरीके से प्रोवाइड नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं जिस प्रकार की आर्थिक स्थिति आपकी होनी चाहिए थी उस प्रकार की आर्थिक स्थिति है नहीं। जिस प्रकार का विस्तार और जिस प्रकार का फैलाव आपके कामों का होना चाहिए था उस प्रकार का है नहीं। काम होते तो हैं आपके, लेकिन कामों में अड़चने आती हैं, काम विलंब हो जाते हैं। जिस प्रकार का यश मिलना चाहिए था वो यश नहीं मिल पा रहा है। क्यों? क्योंकि सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। और जब सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड नहीं करता है तो व्यक्ति जो परिश्रम करता है, जो प्रयास करता है, वो प्रयास पूरी तरह से सफलता की स्थिति में नहीं पहुँच पाते हैं। जो व्यक्ति मेहनत करता है, जो परिश्रम करता है, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो व्यक्ति को नहीं मिल पाता है।
ऐसी स्थिति सूर्य की हो तो व्यक्ति के अंदर जो क्वालिटी होती है, जो योग्यता होती है, उस तरह से चीजें उभर कर नहीं आ पाती हैं, निखर करके नहीं आ पाती हैं। एक सहजता से, एक सरलता से व्यक्ति को रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार कर रहा हो तो व्यापार में वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम, वो यश, वो ब्रांड बनकर व्यक्ति नहीं उभर पाता है, जिसके लिए उसने सारा कुछ दांव पे लगा के व्यापार में गया था। ऐसे में अगर आप नौकरी भी कर रहे होंगे तो नौकरी में भी वो वास्तविक ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए व्यक्ति ने अपने आप को खपा लिया था। एक सहजता से, सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं रहती है, चमक नहीं रहती है जो रहनी चाहिए, चकाचौंध नहीं रहता व्यक्ति। नई चीजें लाता तो है लेकिन उसमें विस्तार नहीं पाता है, कार्यों में विलंबता आती है। क्या करना चाहिए? सरल उपाय है, एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं मैं, साथ में सूर्य की उपासना दे रहा हूं। इस उपासना विधि को, दिव्य सूर्य क्रिया को जरूर करिएगा, निश्चित ही आपको अच्छा लाभ होगा, क्योंकि उससे एक चीज घटित होगी। आपके जो शारीरिक चक्कर हैं, जो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, वो धीरे-धीरे तालमेल में आने बैठ जाएंगे और उसका असर जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। किस प्रकार से दिखेगा? आप देखेंगे आपकी जो शारीरिक सेहत है वो बेहद अच्छी हो जाएगी, आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर देखेंगे आप कि आपका शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की खुशहाली है, जीवन का उत्साह है, जीवन की ऊर्जा है, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये चीज़ें आपके साथ रहेंगी। आर्थिक स्थिति जहां जबरदस्त रहेगी, कामों का विस्तार वहां, कामों का फैलाव वहां जबरदस्त होगा। तो जो भी समस्याएं आ रही हैं सूर्य और बृहस्पति के कारण आपके जीवन में आती हुई दिखाई दे रही है, कार्य के सिलसिले में, स्वास्थ्य के सिलसिले में, परिवार के सिलसिले में, ठीक है ना। तो इनको आपको ठीक करना है। दूसरी बात देखेंगे, यहाँ पे बृहस्पति शनि की तरफ भागता हुआ दिखाई दे रहा है। परिवार को लेके थोड़ी सी चिंताएं उभर सकती हैं, बहुत ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ी सी उभर सकती हैं। दूसरी बात देखें, ये यहाँ पे धीरे धीरे सामान्य हो रहा है, साधारण अवस्था में आ रहे हैं और इस अवस्था में ये आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं।
ठीक है ना? तो क्या करना है इसके, इसको ठीक करने के लिए? दिव्य योग ध्यान क्रिया करना है या विष्णु की पूजा अगर आप कर सकें, वैसे मैं ऑडियो के माध्यम से दूसरा उपाय भी दे दूँगा आपको। हाँ, ये बात तो बहुत अच्छी है, यहाँ से लकीरें जा रही है, प्रोग्रेस की लकीरें हैं ये। और यहाँ पे आप देखेंगे तो चतुष्कोण बन रहे हैं। मनी आपका जो व्यापार होगा केवल एक चीज का व्यापार में सिमट के नहीं रहने वाले आप। ठीक जीवन काल के इक्यावनवें वर्ष से मल्टीपल व्यापारी होंगे आप, मल्टीपल चीजों के व्यापारी, ठीक है ना। निश्चित रूप से चाहे दो ही व्यापार हो, लेकिन सिंगल नहीं रहेगा, आपका व्यापार डबल डिजिट का होगा और दोनों में लाभ अच्छा खासा रहने वाला है, ये भी बता रहा है। लेकिन सूर्य की तरफ बहुत ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखेंगे एक चीज और कुछ थोड़ा कमजोर है आपका, है ये चंद्रमा का भाग अनबैलेंस है। इसके कारण आपका मन थोड़ा गड़बड़ रहता है, मानसिक परेशानी आपके जीवन में रहती है और कभी-कभी ऐसी स्थिति भी आती है कि भावुकता आ जाती है या आप इमोशनली थोड़ा परेशान हो जाते हैं। कभी-कभी मन व्याकुल होता है, मन भटक जाता है, कार्यों में मन नहीं लगता है, खराब सा हो जाता है। और कभी-कभी डाइजेस्टिव सिस्टम का ढांचा भी हल्का बिगड़ जाता है, पेट का आपको ध्यान रखना पड़ता है। और कभी-कभी तो नींद आने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ता है। इन सब से छुटकारा पाने के लिए आपको चंद्रमा को मजबूत करना है। और देखिएगा चंद्रमा क्या है, जल तत्व का मालिक है, मन का कारक है। सत्तर परसेंट हमारे जीवन में इसका अधिकार है, तो सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है। तो चंद्रमा का उपाय दे रहा हूं, करने की कोशिश करें। यहाँ पे अगर हम देखें, ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर है। ईश्वर में पूर्ण विश्वास है और विश्वास हमेशा बना रहेगा, इस बात की गारंटी दे रहा है। मिडिल फिंगर किसी की तरफ नहीं झुकी है, सीधा खड़ी है और एक एक्यूरेट अनुपात में खड़ी है। ये आपकी मानसिक क्षमता को बता रही है, आपकी आध्यात्मिक क्षमता को बता रही है कि जहाँ मानसिक क्षमता आपकी जबरदस्त है, वहीं आध्यात्मिक क्षमता भी बराबर है। और आने वाले समय में भाग्य का भी बहुत अच्छा साथ मिलेगा।
स्वाभिमानी रहेंगे, विवेकी होंगे, औरों की मदद करने वाला व्यक्तित्व आपका है, बुद्धिमान है, भाग्यवान भी है और कार्य के प्रति जुझारूपन है, मेहनती हैं, कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति हैं। ये उंगली हल्की झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा आपको भी रहती है, नेम फेम पाने की इच्छा रहती है, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है। चीजों में रिस्क लेने की अच्छी क्षमता है आपके अंदर, चीजों में जोखिम उठाने की बहुत तगड़ी क्षमता आपके अंदर है, ये पावर बहुत बढ़िया है आपके अंदर। और उनमें कहीं कोई नुकसान हो जाए रिस्क लेने में, जोखिम उठाने में, तो हिम्मती स्वभाव भी है, गिर कर पुनः उठने की क्षमता है। हमारा हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र भी कहता है कि आपकी ये उंगली बड़ी हो, रिंग फिंगर, सूर्य की उंगली, बृहस्पति की उंगली से, तर्जनी की उंगली से और मिडिल फिंगर से छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति यशस्वी होता है। इसका मतलब है आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने वाले व्यक्ति होंगे, यश पाने वाले होंगे, नेम फेम पाने वाले होंगे और निश्चित ही एक सफलतम जातक होंगे। ये आपकी हथेली की उंगलियां कह रही हैं, लेकिन थोड़ा नेगेटिव प्रभाव भी दे रही है। इन दोनों के बीच में अगर देखें तो यहाँ पे गैप है। ये शनि के नैसर्गिक नेगेटिव गुणों में वृद्धि करता है। जब जब कुंडली में आपका शनि साढ़े साती में रहेंगे, ढैया में रहेंगे या बकरी या रुष्ट अवस्था में रहेंगे, तब तब इस गैप का जीवन पर ज्यादा प्रभाव पड़ेगा, गहरा और लंबा। अब कितना पड़ेगा ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके कर्म किस प्रकार के हैं। सबसे छोटी उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है और यहाँ पे जो है रिंग फिंगर की तरफ धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी और ये इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है, तो निश्चित ही एक उत्कृष्ट व्यापारी बनेंगे। उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, श्रेष्ठ और सफलता की प्राप्ति करने वाले हैं, ये इस बात की ओर ध्यान दिला रही है। और अपने ही बलबूते पे आप जीवन में बहुत कुछ कर पाएंगे, ये स्थिति यहाँ पे दिखाती हुई नजर आ रही है। बहुत सुंदर स्थिति है। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगा। जीवन काल का जो बुढ़ापा है आपका, वो और भी शानदार, राजसी और लग्जरी जीवन में व्यतीत होगा, खास करके छप्पनवें वर्ष के बाद का समय।
यहाँ पे अगर हम देखें हृदय रेखा सीधा सीधा देवगुरु बृहस्पति को टच कर रही है, पहुँच नहीं रही है, केवल टच कर रही है। फिर भी दो तीन चीजें कह रही है। वर्तमान में सुबह उठते ही तीन चीजों पे बहुत ज्यादा ध्यान जा रहा है। उठते ही उठते ही पैसों पे ध्यान जा रहा है, फिजिकल बॉडी पे ध्यान जा रहा है, कार्यों के विस्तार में ध्यान जाता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे बता रहा है ये सूर्य के प्रबल और पुष्ट अवस्था में आने पे, जब सूर्य अच्छे गुण देगा, अच्छी ऊर्जा प्रोवाइड करेगा, तो ये योग बता रहा है। देखिएगा, चाहे आप जीवन में व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी कोई काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन भी आप व्यतीत करेंगे। ये स्पष्ट तरीके से कह रहा है। आपकी मस्तिष्क रेखा देखें तो पूरी हथेली को पार करके और चंद्रमा की ओर मिलती हुई दिखाई दे रही है। और वर्तमान में बृहस्पति थोड़ा साधारण है, तो ऐसी स्थिति में ये चिंतातुर स्वभाव को देता है। लेकिन जब बृहस्पति पुष्ट हो, सुंदर हो, तो ये अच्छे फल देता है, व्यक्ति की कल्पना शक्ति बढ़ती है। पर फिर भी ये मस्तिष्क रेखा बता रही है, प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाले व्यक्ति हैं आप, ज़्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहने वाले व्यक्ति हैं आप। आपका जो मन है ना, वो एकाग्रचित कम हो पाता है और कम ही हो पाएगा, लेकिन आप अपने जीवन काल में श्रेष्ठ सफलता भी हासिल करेंगे। लेकिन आपका जो मन है ना, वो बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में भी डूबा रहेगा। आपकी मस्तिष्क की लकीर कह रही है, जीवन की लकीर आपकी बड़ी शानदार है, पूरी हथेली को पार कर रही है और इस रेखा पे कहीं ना कहीं मिल रही है। एक तो स्वास्थ्य के मामले में बड़े अबल रहेंगे, दूसरा आपका जो व्यक्तित्व रहने वाला है वो बड़ा आकर्षण वाला रहेगा, तीसरा उम्र अच्छी खासी लंबी रहेगी, एज बहुत अच्छी है, चौथा परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा समर्पण रहेगा, केयरफुल व्यक्तित्व रहेगा और इसका फायदा आपको आने वाले समय में जबरदस्त रूप में होगा, ये भी बता रहा है। अब यहाँ पे देखेंगे इस तरह से ये जा रही है, यहाँ पे एक रेखा इस प्रकार से, विदेश से भी अच्छा खासा धन मिलेगा आपको। अगर आप सोच रहे हैं ना एक्सपोर्ट इंपोर्ट इस प्रकार का काम, तो आने वाले समय में ये जबरदस्त चलने वाला है। दूसरी बात है, कैसी भी परिस्थिति हो धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व रहेगा। यहाँ पे धीरे धीरे ये रेखा स्पष्ट आ रही है, एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन भी आपके जीवन में होगा। लेकिन थोड़ा एक चीज़ का ध्यान रखें, ये रेखा इस तरह से जा रही है इस पे और ये थोड़ा नीचे की तरफ झुक रहा है। जो दाम्पत्य जीवन का पूरा सुख है उसके भोग में हल्की कमियां आ सकती है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखें। अब यहाँ पे देखिएगा, ये शुक्र का पर्वत है, कला के लिए है, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए, और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका पुष्ट और सुंदर होना जरूरी होता है। आपकी हथेली में वास्तव में शुक्र का पर्वत सुंदर अवस्था में है, तेजोमय अवस्था में है, आपको भी ये तेजस्वी बना रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली है। नई चीज़ों के प्रति रुझान बनेगा, नए फैशन के प्रति, नए कपड़ों के प्रति, मार्केट में नई चीज़ों के प्रति, और भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा। लेकिन एक बहुत अच्छी बात है, परिवार का सहयोग, परिवार का सपोर्ट बराबर मिलता रहेगा। आने वाले समय में परिवार की तरफ से सुखद अनुभव होगा, जो मन में खुशियां बिखेरेगा और उससे मन प्रसन्न रहेगा। अपने कुटुंब का भी सहयोग मिलेगा और जो सुखद जीवन है आने वाले समय में चमक देगा, ये चकाचौंध रहेगा, ग्लैमर आपके पास देगा और आपकी पर्सनालिटी को ऐसा निखारेगा कि 10 आदमियों के बीच अगर आप जा रहे होंगे तो अलग से आपकी चमक, आपकी धमक दिखाई देगी। तो आपका ये शुक्र बहुत अच्छे फल आगे देने वाला है। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें, दोनों बहुत शानदार हैं, पराक्रम अपनी तीव्र अवस्था में है और एनर्जेटिक स्वभाव आपका बना हुआ दिखाई दे रहा है। थोड़ा इसको हल्का ठीक करें। शनि की अगर हम बात करें, थोड़ा सुबह उठने में हल्का आलस्य महसूस हो सकता है, बाकी सब ठीक है। हाँ, सूर्य बहुत ज़्यादा कमजोर है, इसको ठीक करना है। बुध की स्थिति अगर देखें, व्यापार के लिए आपका बुध बहुत अच्छा है, वाणी के लिए बहुत अच्छा है और कहीं ना कहीं जो है आपके सुख सुविधाओं के लिए भी अच्छी स्थिति को पैदा कर रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको अच्छा खासा लाभ प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।